Hello students, welcome back to ND Commerce Classes. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम जो टॉपिक करने वाले हैं वो है international business. तो सिंपली वैसे तो सबको ही पता होता है कि international business क्या होता है। मतलब जब हम बिजनेस जो है ना वो विद इन अ कंट्री, जैसे कि मान लो हमारा इंडिया हो गया, तो इंडिया में ना करके बल्कि इंडिया के बाहर जब हम करें, है ना, अमेरिका में हमने अपना कोई सामान बेच दिया या वहाँ से हमने कुछ खरीद लिया, इसी तरह से और कोई स्टेट है जैसे, सॉरी कोई कंट्री है जैसे कि अफ्रीका हो गया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो मतलब कि सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बोलूँ तो the buying and selling of goods and services across the border. जब हम अपने गुड्स यानी माल और सर्विसेज यानी सेवाओं को बाय करते हैं यानी ख़रीदते हैं और सेलिंग मतलब कि बेचते हैं, कहाँ पे, अक्रॉस द बॉर्डर, यानी कि एक नेशन जो है ना उस नेशन से बाहर जाके, ठीक है, तो यानी वो, वो जो बॉर्डर जैसे बोलते हैं ना सीमा, वो सीमा पार करके हम उस सीमा पार जब कोई सामान खरीदते हैं बेचते हैं तो वो चीज़ कहलाती है international business. International business में क्या-क्या चीज़ें शामिल होती है? It involves cross border transaction, कि इसमें हम एक जो भी एरिया है, जैसे मान लो ये हमारी सीमा है, हमारा एरिया है, फॉर एग्जांपल इंडिया है, और इसके बाहर और बहुत सारी कंट्री है, जैसे यहाँ अमेरिका हो गया है ना, यहाँ पे चाइना हो गया, यहाँ पे हमारा भूटान हो गया, तो मान लेते हैं कि ऐसा कुछ है। तो जब हम इस इंडिया के बाहर यानी इस सीमा को, इस बॉर्डर को पार करके जब हम बाहर कोई चीज़ बेच रहे हैं वो है international business. तो ये क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन होती है, मतलब कि इसमें हम ब-, बड़े लेवल पे ट्रांजैक्शन करते हैं, बड़े लेवल पे गुड्स और सर्विसेज जो है उनको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, और ये दो या फिर दो से ज़्यादा कंट्रीज़ के बीच में होता है। And also include the movement of capital, technology, patents. इसका मतलब ये नहीं होता कि मान लो हमने कोई भी सामान बेच दिया या कोई भी हमने सेवा प्रदान कर दी किसी भी तरह की दो कंट्रीज़ के बीच में, तो वो ये international business है। बल्कि international business में अगर हमने अपना कोई भी पैसा है, कैपिटल जो है वो कहीं लगाई है दूसरी कंपनी में, बाहर किसी देश की कंपनी में, या फिर हमने हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो किसी बाहर देश की कंपनी में अगर हमने लगाई है, तो वो भी international business में इंक्लूड होगा, शामिल होगा। ओके, अब इसके स्कोप में क्या-क्या चीज़ें आती हैं? गुड्स इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट, कि इसमें हम अपना जो भी सामान है ना उसको इंपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल हो गया, जैसे मैंने बाहर देश से, अ, कपड़ों का एक इंपोर्ट कर लिया, यानी कपड़े जो कपड़ों का हमारा मान लेते हैं कि बिजनेस है, और हमने वहाँ से जो क्लोथ्स है वो ख़रीद लिए, मंगा लिए, तो वो इम्पोर्ट्स हो जाएगा। और अगर हमने बेचने हैं वहाँ पे दूसरी जगह तो वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। इसी तरह से गुड्स के साथ साथ सर्विस का भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है। फॉर एग्जांपल एक चाइना का बंदा है और दूसरा मान लेते हैं कि अमेरिका का बंदा है। तो अगर चाइना वाला जो है वो अमेरिका गया हुआ है और वहाँ पे जाके वो रेस्टोरेंट में बैठा हुआ है और वो जो रेस्टोरेंट है वहाँ का वेटर इस चाइना के बंदे को कुछ भी सर्विस प्रोवाइड करता है ना, जैसे कि आपको चाय वगैरह आपने जो कुछ भी मांगा उसके साथ उसने उसको कोई भी सर्विस प्रोवाइड करी, किसी भी तरह की कोई भी सेवा दी, तो वो चीज़ सर्विस इंपोर्ट में आ जाएगी। इसी तरह से ये तो सर्विस इसने ली है, इसके अलावा ये सर्विस एक्सपोर्ट भी कर सकता है। तो यहाँ पे ये वाला जो बंदा है यानी चाइना का बंदा अमेरिका के बंदे से ले रहा है सर्विस, ठीक है, वहाँ के रेस्टोरेंट में गया जो भी चीज़ें हैं तो वो ले रहा है, तो वो तो इम्पोर्ट कर रहा है, और ये जो व्यक्ति है ये क्योंकि दे रहा है सर्विस तो ये एक्सपोर्ट कर रहा है। तो सर्विस भी इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट हो सकती है दो कंट्रीज़ के बीच में। फिर फॉरेन इन्वेस्टमेंट मतलब जब एक कंपनी एक कंट्री जो है वो अपनी कैपिटल को, अपनी जो भी पैसे वगैरह है वो दूसरे देश में लगा देती है, वहाँ की कंपनी में लगा देती है और उसके बदले में उसको इंटरेस्ट ब्याज वगैरह मिलेगा, है ना, तो वो चीज़ें जो है वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहलाती है। उसके बाद लाइसेंसिंग, लाइसेंसिंग में क्या होता है, जैसे कि मान लेते हैं फॉर एग्जांपल जैसे जैसे मैकडोनल्ड है, है ना, तो मैकडोनल्ड दूसरे देश की कंपनी है, तो वो क्या करती है, अब उसको इंडिया में भी बेचना है अपना सामान, तो मान लो कि वो इंडिया की कोई भी कंपनी है, आ, इंडिया की किसी कंपनी को लाइसेंस दे दे कि भाई आप जो है ना यहाँ पे भी मैकडोनल्ड के पिज़्ज़ा वगैरह जो भी है वो बेचो, है ना। तो इसमें क्या होता है कि एक कोई भी कंट्री है, उस कंट्री की कंपनी दूसरी कंट्री की कंपनी को अपना कोई भी प्रोडक्ट सेल करने के लिए लाइसेंस दे देते हैं कि आप हमारे प्रोडक्ट अपने यहाँ पे भी सेल करो। तो ये भी international business का एक पार्ट हो जाता है, लाइसेंस प्रोवाइड कर दिया जाता है इसमें। अब इसके क्या क्या एडवांटेजेस हैं और क्या क्या बेनिफिट्स हैं, मतलब फ़ायदे क्या क्या है international business के। इंक्रीज रेवेन्यू, अगर हम बाहर कोई भी चीज़ मान लो बेच रहे हैं तो हमारी इनकम आएगी, पैसे आ गए हमारे पास, रेवेन्यू आ गई। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, और अगर बाहर वाली कंपनी यहाँ पे कुछ चीज़ सेल कर रही है, या फिर मान लो हमारी आ, हमारी कंट्री है और हमारी कंट्री में ना इतने सारे रिसोर्सेज हैं और इसमें से कुछ रिसोर्सेज का तो हम अपनी कंट्री में यूज़ कर रहे हैं, है ना, कुछ बना के, लेकिन बाकी रिसोर्सेज बच गए, अब ये वेस्ट हो जाएँगे, तो इनको वेस्ट होने से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, इनसे कुछ सामान बनाएँगे और उनको बाहर बेच देंगे, एक्सपोर्ट कर देंगे। तो यानी जो रिसोर्सेज है उनका अच्छे से यूज़ हो पा रहा है ना, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो पा रहा है। उसके बाद रीचिंग न्यू कस्टमर्स, एक तो सिर्फ अपने इंडिया इंडिया में ही हम कोई चीज़ खरीदे या बेचे, है ना, और एक फिर दूसरी जगह बेचे, तो हमें नए कस्टमर मिलेंगे, नए कस्टमर्स तक हम पहुंच पाएंगे। ब्रांड इमेज, और हमारा जो प्रोडक्ट है उसकी इमेज बनेगी, है ना, ब्रांड वैल्यू बनेगी, और फिर उसको सब जगह खरीदने लगेंगे। बेनिफिट टू कंज्यूमर, इसके अलावा चाहे वो इंडिया के कंज्यूमर हो या फिर बाहर के हो, सबको बेनिफिट होगा। कैसे, जैसे मान लो दूसरी कंट्री से अगर हमने सामान खरीदा है तो हम हमारे पास चॉइस होगी ना कि हम कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं, और या फिर हम दूसरी जगह बेच रहे हैं तो उसका ये फ़ायदा होगा कि वहाँ के कंज्यूमर को फ़ायदा होगा कि वो भाई मतलब चॉइस हो जाती है यहाँ पे कंज्यूमर के पास कि वो कैसा भी प्रोडक्ट जो है ना वो ख़रीद सकता है। गवर्नमेंट रेवेन्यू इंक्रीज, वही चीज़ है कि गवर्नमेंट की जो इनकम है वो बढ़ेगी। कैसे बढ़ेगी? हम क्योंकि कोई प्रोडक्ट जो है वो यहाँ से वहाँ दूसरी जगह भेज रहे हैं तो उसके बदले में हमें मिलेंगे पैसे, फॉरेन इनकम आएगी तो गवर्नमेंट जो है उसके पैसे बढ़ेंगे। स्प्रेडिंग रिस्क, और क्या होता है कि जब सिर्फ एक ही जगह हमने लगा रखा होता है अपना बिजनेस तो इससे रिस्क बढ़ता है, लेकिन अगर हम अलग अलग कंट्रीज़ में लगाएंगे तो मान लो हमने तीन कंट्रीज़ में लगा रखा है ना, तो इस कंट्री से हमें प्रॉफिट हो रहा है, इससे हमें प्रॉफिट हो रहा है, इससे हमें रिस्क हो रहा है, तो इस रिस्क को हम डाइवर्सिफाई कर देंगे ना, बांट देंगे, यानी इसका प्रॉफिट, इसका प्रॉफिट, ठीक है, और मान लेते हैं कि इसका रिस्क है वन फिफ्टी, तो दो सौ का प्रॉफिट है, डेढ़ सौ का रिस्क है, मतलब एक तरह से देखें तो पचास का प्रॉफिट ही है। तो यानी हम अपने रिस्क को बांट सकते हैं। उसके बाद हायर न्यू टैलेंट, और नए टैलेंट को हम, क्योंकि हम दूसरे देश का कोई बंदा है बहुत इंटेलिजेंट है, जो भी है टैलेंटेड है, है ना, और वो हमारे बिजनेस के लिए बहुत बेनिफिशियल भी है, तो हम उसको हायर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है इसकी डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस क्या है भाई, international business करने के लिए आपको वहाँ के बारे में सब कुछ पता भी तो होना चाहिए। मान लो आप वहाँ जा रहे हो, आपको वहाँ के पॉलिटिकल सिचुएशन का ही नहीं पता, तो फंस गई ना आपकी कंपनी, तो वहाँ जाके पूरी तरह से फंसी गई, क्योंकि वहाँ की पॉलिटिकल कंडीशन पता नहीं क्या होगी। तो राजनीतिक मतलब आ, कैसा सिस्टम वहाँ चल रहा है, जैसे यहाँ पे तो बहुत सारी पार्टियाँ हैं, तो कोई किसी को एंट्री लेने दे ना लेने दे, तो वो बैरियर्स हो जाएंगी। लैंग्वेज बैरियर, आपको मान लो वहाँ की भाषा ही ना आती हो, जिस कंट्री में आप चले जाओ सामान बेचने या जहाँ से ख़रीदना चाहते हो, भाषा ही नहीं आती हो, लैंग्वेज से रिलेटेड प्रॉब्लम होएगी, तो ये भी इसकी सबसे बड़ी बात है। कल्चर से रिलेटेड, यहाँ का रिवाज़ अलग है कि वहाँ का रिवाज़ अलग है। जैसे कहीं पे तो जैसे सफ़ेद कलर होता है ना, वाइट कलर है ना, जैसे इंडिया में वाइट कलर की साड़ी वगैरह जो है वो बेस्ट नहीं होती लेडीज़ के लिए, है ना। और कहीं कहीं पे ऐसा होता है कि वहाँ पे वाइट कलर की ड्रेस मतलब वो होती है कि भैया ऐसा मानते हैं कि वहाँ पे बेस्ट है, बल्कि मैरिज में भी पहनी जाती है। तो कल्चरल बैरियर्स होते हैं। डंपिंग, डंपिंग मतलब जब बाहर देश की कंट्री हमारे देश में आएगी तो हमारी जो डोमेस्टिक कंपनी है ना, हमारी जो घरेलू कंपनी है, उनका तो अस्तित्व ही नहीं बचेगा, वो तो ख़त्म ही हो जाएगी, क्योंकि बाहर वाली जो है वो सस्ते सामान बेचेंगे, तो वो डंपिंग कहलाती है। मतलब जब वो कम कीमत पे, जैसे कि मान लो जैसे कि मान लो हमारी कंपनी जो है किसी प्रोडक्ट को बेच रही है हंड्रेड रुपीज़ में, और दूसरी कंपनी जो बाहर से आई वो एक प्रोडक्ट की वैल्यू लगा रही है मान लो एटी रुपीज़, तो हम इसी से ख़रीदेंगे ना, तो ये हमारी जो है ये तो बचेगी नहीं, ख़त्म हो जाएगी। कट थ्रोट कंपटीशन, गला काट प्रतियोगिता होती है, तो international business में टिक पाना थोड़ा मुश्किल होता है। एक्सप्लॉयटेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, कई बार ऐसा होता है जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं ना, उनका उनकी बर्बादी होती है, मतलब अंधाधुंध उपयोग है ना, बस लगे रहो, अंधाधुंध उपयोग जो है ना वो सही नहीं है, मतलब एक उचित उपयोग होना चाहिए। फॉरेन रूल्स एंड रेगुलेशन, और कई बार जो विदेशी रूल होते हैं ना उनको हम फॉलो नहीं कर पाते, मतलब इतनी सारी बाधाएं लगा देंगे, कोई टैक्स लगा दिया, कुछ और लगा दिया, तो ये सारी जो है international business में बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। उसके बाद international business और domestic business में डिफरेंट।
तो देखो भाई, सबसे पहले मीनिंग देखेंगे। मीनिंग में क्या है कि भाई इसमें हम गुड्स और सर्विसेज को बाय करते हैं, सेल करते हैं अक्रॉस द बॉर्डर, मतलब बॉर्डर के बाहर जाके। लेकिन domestic business में घरेलू जो होता है उसमें हम क्या करेंगे, विद इन अ कंट्री हम कोई भी प्रोडक्ट सेल करते हैं या फिर बाय करते हैं। Buy buyer and seller, international business में बायर और सेलर, खरीदने वाले और बेचने वाले डिफरेंट डिफरेंट कंट्री के होते हैं ना, जैसे एक इंडिया का हो गया, एक अमेरिका का हो गया। लेकिन domestic business में सेम ही कंट्री का बायर होता है, सेम ही कंट्री का सेलर होता है। कॉन्सेप्ट की बात करें तो international business एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, मतलब बहुत ही विस्तृत है, और domestic business जो है वो एक सीमित है, लिमिटेड बोल सकते हैं हम, नैरो की जगह लिमिटेड वर्ड बेस्ट रहेगा। तो लिमिटेड कॉन्सेप्ट है या फिर लेस ब्रॉडर बोल सकते हैं इसको। ट्रांजैक्शन की बात करें तो international business में फॉरेन करेंसी में ट्रांजैक्शन होगी, domestic business में नेशनल करेंसी में ट्रांजैक्शन होगी। रिस्क की बात करें तो international business में ज़्यादा रिस्क होता है, domestic business में कम रिस्क होता है। कॉस्ट international business में जब आप एंट्री करोगे तो कॉस्ट हाई होएगी, बहुत हाई होती है, और domestic business में कॉस्ट लो होती है, कम होती है। डंपिंग की बात करें, international business होगा तो डंपिंग भी होगी, यस, और domestic business होगा तो डंपिंग नहीं होगी, नो, ओके। उसके बाद इसके बाद जो लास्ट टॉपिक है ना वो इम्पोर्ट प्रोसीजर है, और इसके बाद एक्सपोर्ट प्रोसीजर भी है। वैसे ये दो तीन ही टॉपिक बचे हैं तो चलिए देख लेते हैं। import प्रोसीजर देखिए मैंने बहुत ही सिंपलेस्ट वे में समझाने की कोशिश करी है। जैसे कि मान लो आप इंपोर्ट करना चाहते हो, है ना, बाहर से कोई चीज़ खरीदना चाहते हो, तो आप क्या करोगे? सबसे पहला जो स्टेप होगा ना वो होगा ट्रेड इंक्वायरी। मतलब आपको किस बंदे से खरीदना है, इससे खरीदना है, इससे खरीदना है या इससे, मतलब कौन सी कंपनी होगी, कौन सी फॉरेन कंपनी होगी जो कि आपको बेस्ट प्रोडक्ट जो है, बेस्ट रॉ मटेरियल जो है वो प्रोवाइड करा पाएगी। तो आप जो तीनों हैं उनको आप देखोगे कि भाई ये बेस्ट देगा, ये देगा, ये देगा। आप देखोगे कि कॉस्ट कैसे दे रहा है वो और क्वालिटी कैसी है उसकी प्रोडक्ट की, और सारी चीज़ें आप देखोगे। उसके बाद क्योंकि आपको इंपोर्ट तो करना ही है, इंपोर्ट करना है तो लाइसेंस बनवाना पड़ेगा, फिर आप लाइसेंस बनवाओगे, इंपोर्ट लाइसेंस आपने बनवा लिया, दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप है ऑब्टेनिंग फॉरेन एक्सचेंज। क्योंकि आपने इंपोर्ट करना है तो ऐसा तो है नहीं कि अपने भारत के पैसे वहाँ चल जाएँगे, है ना, तो आपको वहाँ जिस कंट्री से आप इंपोर्ट करना चाहते हो उस कंट्री की क्या वैल्यू है, मतलब किस वैल्यू में, जैसे कि मान लो डॉलर में वो ट्रांजैक्शन कर रही है या फिर यूरो में कर रही है या फिर रुपीज़ में, जिसमें भी वो ट्रांजैक्शन कर रही है उसको आपको ऑब्टेन करना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे ही आपने फॉरेन एक्सचेंज इकट्ठा कर लिया उसके बाद आप क्या करोगे, प्लेसिंग एन ऑर्डर, एक ऑर्डर प्लेस करोगे कि भाई अब आपको पता तो चल ही गया होगा ना कि तीनों में से कौन सा बेस्ट है, तो उससे इन तीनों में से चूज़ करना है और फिर बेस्ट जो भी है जिसको ऑर्डर देना है। फिर letter of credit, credit obtain करोगे। इसका मतलब ये है कि ये एक तरह से ये है कि भाई मान लो आप इंपोर्ट करने वाले हो तो आपको पैसे की पेमेंट करनी है, तो आपको एक तरह से ऐसा बोल देते हैं आश्वासन वर्ड होता है ना, तो आप जो एक्सपोर्ट जो बंदा कर रहा है उसको आश्वासन दोगे कि भाई मैं टाइम पे पेमेंट कर दूंगा, और उसके लिए लेटर ऑफ क्रेडिट जो है वो आपका बैंक जारी करता है कि अगर ये बंदा पेमेंट नहीं करेगा ना, ये इम्पोर्टर, तो मैं कर दूंगा। तो ये लेटर ऑफ क्रेडिट इसलिए जारी किया जाता है। उसके बाद अरेंज फॉर फाइनेंस, अब आपको सारे पैसे जो है इकट्ठे करने होंगे पेमेंट करने के लिए कि भाई कहाँ से आएंगे, बैंक से आएंगे या जहाँ से भी आएंगे, क्योंकि बिना फाइनेंस के तो वो आपको देगा नहीं गुड्स वगैरह। तो आप वो फाइनेंस अरेंज करोगे बैंक के थ्रू। उसके बाद रिसिप्ट ऑफ शिपमेंट एडवाइस, फिर उसके बाद जो एक्सपोर्टर यानी जो आपको एक्सपोर्ट कर रहा है माल का, वो आपको बता देगा कि भाई मैंने शिप के थ्रू माल भेज दिया है और उसकी जो है माल, उसकी क्वांटिटी इतनी है, जैसा आपने बोला था इस टाइप का है, ये कलर है, मतलब, अ, इस कलर की शिप में भेजा है, सारी चीज़ें उसको दे देगा, शिप का नंबर ही है सब कुछ, ओके। उसके बाद रिटायरमेंट ऑफ इंपोर्ट डॉक्यूमेंट, अब जो एक्सपोर्टर है वो अपने डॉक्यूमेंट जो है इंपोर्टर को भेजना चाहता है, लेकिन डायरेक्ट इंपोर्टर को भेजेगा नहीं, ठीक है, तो वो क्या करेगा, उसके इंपोर्टर के बैंक को भेज देगा, और बैंक जो है वो इंपोर्टर को तभी भेजेगा जब इंपोर्टर जो है वो क्या करेगा, बिल ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्ट करेगा। बिल ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्ट करने का मतलब है कि इंपोर्टर जो है उसने बिल ऑफ एक्सचेंज में स-, सब कुछ लिखा होता है कि भाई ये अमाउंट, इतनी अमाउंट पे करनी है इस गुड्स के लिए और इतनी क्वांटिटी है सब कुछ, तो ये एक्सेप्ट कर लेगा कि हाँ भाई मुझे मंजूर है सब और मुझे इसके डॉक्यूमेंट दे दो। अब, अब फिर एक्सपोर्टर के डॉक्यूमेंट बैंक इसको दे देगा जब ये बिल ऑफ एक्सचेंज एक्सेप्ट कर लेगा। लास्ट में फिर अराइवल ऑफ गुड्स, गुड्स जो है माल जो है वो पहुंच जाएगा। अब माल पहुंच चुका है, अब इस इम्पोर्टेंट को वो माल उतारना है शिप से, है ना, जहाज से, तो वो क्या करेगा, कैसे रिसीव करेगा अभी माल को, जब वो सारी, अ, टैक्स वैक्स, सारी ड्यूटी और जो कुछ भी लास्ट में पे करना बचता है, है ना, एक अधिकारी होता है कस्टम क्लियरेंस पे, वहाँ पे उसको पे करनी होती है कस्टम ड्यूटी वगैरह, तो वो पे करके लास्ट में इंपोर्टर जो है वो अपना माल ले लेगा। तो ये इसके स्टेप्स थे, आई होप आपको समझ आ गए होंगे। अब एक्सपोर्ट प्रोसीजर रह गया है और एक दो टॉपिक और है, अ, फिर ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच अगर आपको समझ आया हो तो, एंड हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले चैनल को। Thank you so much.